गाजियाबाद के लोनी में पांच बच्चों समेत एक बुज़ुर्ग महिला की मौत छे लोगों की करंट लगने से मौत की खबर उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद से एक बड़ी खबर सामने आई है लोनी बॉर्डर के बहता हाजि पूर मौलाना की आजाद कोलोनी में पड़ीवार के 6 सदस्यों की शॉर्ट सर्केट के कारण आग लगने से हुई दर्दनाक मौत शहर के लोनी इलाके में आग लगने से एक ही पड़ीवार के 6 लोगों की मौत हो गई मरने वालों में पांच बच्चे और एक बुजर्ग हैं ये सभी एक ही परिवार के थे शुरुआती जांच में हादसे की वजह शौर्ट सर्किट बताई जा रही है जानकारी के मुदाविक दिल देहला देने वाला ये हादसा लोनी बॉर्डर के बेटा हाजीपुर मौलाना आजाद के लोनी में हुआ है मिली जानकारी के मुताविक मृत्कों के परवीन 40 वर्ष पत्नी यूसुफ अली, फात्मा 12 वर्ष पुत्री आसिफ अली, साहिमा 10 वर्ष पुत्री आसिफ अली, रतिया 8 वर्ष, अब्दुल अजीम 8 वर्ष, अब्दुल अहद 5 वर्ष पूरे गाउं में गम का माहौल बना ह क्या नामें जी आपका मुहमत साजिद जी या भी घटना हुई है उसके बारे माप क्या कहना चाहते हैं आपका क्या नाम है जी आसी पली यह जो घटना हुई है उसके बारे माप क्या कहना चाहते यह अभी जो घटना हुई है यह कैसे हुई है आप बता सकते हो कि अब बच्चों को पेपर के लिए हैं जी जी उसके बादी पर चला हुई है परिवार वारे सब साजी में गई रहे हैं